हे गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Realme Narzo N55। इसके मैं सारे हिडन फीचर्स बताने वाला हूँ। इसके अंदर क्या-क्या ट्रिक्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं मैं वो चीज़ दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को जो है शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम आ चुके हैं फ़ोन की होम स्क्रीन के ऊपर। होम स्क्रीन के ऊपर आने के बाद आपको यहाँ पे नीचे की ओर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस जो है देखने को मिल जाते हैं। सबसे फर्स्ट जो ऑप्शन है वॉलपेपर। वॉलपेपर के अंदर आप अलग-अलग तरह के वॉलपेपर यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। अगर आप नया और स्टाइलिश वॉलपेपर चाहते हो तो आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको आइकॉन का ऑप्शन देखने को मिलता है। आइकॉन के अंदर आपको यहाँ पे आइकॉन साइज का ऑप्शन देखने को मिलेगा और ऐप नेम, इसको आप आपके हिसाब से अगर आपकी आई कमज़ोर है तो आप यहाँ से इसका साइज वगैरह आप भी यहाँ से इंक्रीज कर सकते हैं। उसके बाद विडगेट्स की बात कर लेते हैं। विडगेट्स के अंदर सारे शॉर्टकट्स जो है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद लेआउट की बात कर ले तो अलग-अलग तरह का आपको लेआउट जो है यहाँ पे देखने को मिल जाता है। उसके बाद हम चले जाते हैं ट्रांसलेशन में। इसके अंदर अलग-अलग तरह के आपको ट्रांसलेटेड इफेक्ट जो है देखने को मिलते हैं, वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद मोर सेटिंग के अंदर जाने के बाद आपको ऊपर की ओर मिलता है होम स्क्रीन मोड। इसके अंदर आपको दो तरह के मोड देखने को मिलते हैं, standard mode and drawer mode. आप अभी फिलहाल ही ड्रॉवर मोड के अंदर है तो आप ड्रॉवर मोड में सारे एप्लीकेशन देख सकते हो। आप यहाँ पे इस तरह से दिखाई देने लगते हैं। बट जब आप स्टैंडर्ड मोड में जाएंगे तो आपको जो है सारे एप्लीकेशन जो है होम स्क्रीन के ऊपर कुछ इस तरह से शो होने लग जाएंगे। उसके बाद मिलता है लॉक होम स्क्रीन लेआउट। इसके अंदर का सारे मोड जो है बंद हो जाते हैं। इसके अंदर कोई भी एप्लीकेशन को आप मूवमेंट नहीं करा सकते। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है डबल टैप टू लॉक, ये आप ऑन करके रख सकते हैं। जब भी आपका पावर बटन वर्क नहीं करता आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद आपको मिलता है swipe down to home screen. इसके अंदर आपको नोटिफिकेशन ड्रॉवर रख देना है, क्योंकि क्या होता है जब भी आपको शटर नीचे करना होता है तो आपको ऊपर हाई हैंड ले जाना पड़ता है। बट यहाँ से अभी इसके अंदर आप कहीं से भी जो है शटर को इजीली नीचे की ओर कर सकते हैं। देख सकते हो अगर आप ग्लोबल सर्च करेंगे तो आप ये नीचे नहीं कर पाएंगे, ये भी आपको मैं दिखा देता हूँ। ठीक है, तो ये आप यहाँ से जो है इससे आप नोटिफिकेशन ड्रॉवर ही रहने दीजिए। ओके, उसके बाद आपको मिलता है double tap and wake up on turn on screen. जब भी क्या होगा डबल टैप करेंगे तो आपकी स्क्रीन के अंदर जो है लाइट लग जाएगी। वही प्रॉब्लम है जैसे पावर बटन का वर्क नहीं यूज में नहीं आ रहे तो ये कर सकते हैं। उसके बाद आपको मिल जाता है लॉक स्क्रीन शॉर्टकट। इसके अंदर आपको देख सकते हो नॉन करना है तो नॉन या गो रियलमी का कर सकते हो या गूगल असिस्टेंट कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्लॉक स्टाइल मिल जाता है, दो तरह के मिल जाती है, हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली। ये आपका डिपेंड करता है कैसे रखना चाहते हैं। उसके बाद मिल जाता है पॉकेट मिस टच प्रिवेंशन। इसको आपको इनेबल करके रखना है, क्योंकि क्या होता है जब भी गलती से आपका फ़ोन बिना लॉक किए ही आप फ़ोन को जेब में रख देते हैं, आपके पॉकेट में रख देते हैं, तो ऑटोमेटिक टच जो है वो बंद हो जाएगा ये ऑन करने के बाद। उसके बाद मिलता है रिसेंट टास्क मैनेजर। इसके अंदर आपको डिस्प्ले शो इन्फॉर्मेशन को ऑन कर देना, क्योंकि अब रिसेंट टास्क में जाएंगे तो आपको यहाँ पे डिस्प्ले का जो है, रैम रोम का जो है आपको यहाँ से शो होने लग जाएगा।
ओके, उसके बाद आपको चले जाना है कॉल लोगों में। इसके अंदर आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पर कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है, वो चेक कर लेना इस फ़ोन के अंदर कॉल रिकॉर्डिंग है या नहीं। तो फिलहाल के अंदर इसके अंदर कॉल रिकॉर्डिंग नहीं है। अब उसके बाद हम जो नेक्स्ट फीचर्स की ओर चलते हैं सेटिंग के अंदर। सेटिंग के अंदर सारे कस्टमाइज सेटिंग जो है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। सबसे पहले हम चले आते हैं wallpaper and style. Wallpaper and style के अंदर आपको कलर्स जो है देखने को मिल जाते हैं, अलग अलग तरह के कलर्स जो है। उसके बाद क्विक सेटिंग के अंदर जाएंगे तो आपको यहाँ पे अलग अलग स्क्वायर्स वगैरह, विंडो वगैरह, ये अलग अलग तरह का आइकॉन जो है देखने को मिलता है। इसी तरह से डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर आप ब्राइटनेस को यहाँ से बढ़ा सकते हो और इसमें दो मोड तरह के मोड है, dark mode and light mode. इसके बाद इसके अंदर आपको आई कंफर्ट का भी ऑप्शन जो है देखने को मिल जाता है। उसके बाद आपको स्क्रीन स्क्रीन कलर का जो है ऑप्शन वो भी देखने को मिलता है। इसके बाद जो है फ़ॉन्ट साइज़ की बात कर लेते हैं। फ़ॉन्ट साइज़ जो है यहाँ से बढ़ा सकते हो, छोटा कर सकते हो, ये अलग अलग तरह के फ़ॉन्ट साइज़ देखने को मिलते हैं। डिस्प्ले साइज़ की बात करते हैं तो इसके अंदर तीन तरह का डिस्प्ले साइज़ देखने को मिल जाता है, लार्ज, स्टैंडर्ड एंड स्मॉल। तीन तरह का डिस्प्ले साइज़ जो है आपको देखने को मिलता है। ऑटो स्क्रीन के ऑप्शन से इसके अंदर आपको टाइमिंग भी दिया रखा है कि आप कितनी देर तक ऑटो स्क्रीन को रोटेट करना चाहते हैं। उसके बाद आपको रिफ्रेश रेट का जो स्क्रीन रिफ्रेश रेट है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद फुल स्क्रीन ऐप पे इसके अंदर दो तरह के हाइड फ्रंट कैमरा और डिफ़ॉल्ट है। डिफ़ॉल्ट के अंदर आपको पूरी डिस्प्ले शो होने लगेगी, बट हाइड का फ्रंट कैमरा का अंदर भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप। उसके बाद जो है मैं चले जाता हूँ नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार में। इसके अंदर आपको मोड सेटिंग में जाना है। यहाँ से नोटिफिकेशन हिस्ट्री को जो है इनेबल करके रख देना है। जब भी आपसे गलती से कोई भी हिस्ट्री क्लियर हो जाती है नोटिफिकेशन सेंटर से, तो आप यहाँ से जो है इसे देख सकते हैं। उसके बाद जो है मैं चले जाता हूँ digital wellbeing and parent control. इसके अंदर जो है फ़ोन का पूरा डेटा आपको शो होगा कि आपने फ़ोन को कितने मिनट तक, कितनी देर तक यूज़ किया है, कौन कौन से एप्लीकेशन को आपने यूज़ किया है, सारी जो सेटिंग्स है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद जो होता है इसके अंदर एक और मोड मिलता है bed bed time mode and focus mode. Focus mode का क्या काम होता है, जब भी कोई भी एप्लीकेशन से ज़्यादा आप यूज़ करते हो तो उसको डिस्ट्रैक्ट मोड में डाल सकते हो। जैसे कि मैं भी कैमरे को डाल देके आपको दिखा देता हूँ, कुछ इस तरह का जो है इंटरफेस आपके सामने आने लग जाएगा। Focus mode is on, camera distracting apps push right now. ये किसी को नहीं पता होता कि ये क्या काम करता है, तो आपको मैं बता देता हूँ कि ये बहुत अच्छा फीचर आप इसे यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो है स्पेशल फंक्शन, स्पेशल फंक्शन के अंदर आपको स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन का देखने को मिलता है, flexible window, smart slide bar. इसके अंदर क्या होता है, स्मार्ट स्लाइड बार के अंदर सारे जो है एप्लीकेशन को आप यहाँ से इजी टू कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे देख सकते हो अभी यहाँ जो है स्मार्ट स्लाइड बार आ चुका है, तो इसे कैसे यूज़ करना है ये आप देख सकते हो। यहाँ पे एडिट करके आप कोई भी आपका मन पसंदीदा एप्लीकेशन को जो है यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं।
तो ये जो है काफ़ी कमाल का है फीचर से आप यहाँ से यूज़ कर। Kids space and simple mode, simple mode में क्या होता है कि बिल्कुल आइकॉन जो बड़े बड़े साइज़ हो जाते हैं और बिल्कुल फ़ोन जो है बिल्कुल सिंपल मोड में कुछ इस तरह का लुक देता है कि बिल्कुल ये देख सकते हो आप, इस तरह का आपको लुक जो है सिंपल मोड में देखने को मिल जाता है। उसके बाद आप चले जाते हैं अबाउट अबाउट डिवाइस के अंदर। अबाउट डिवाइस में इसका मॉडल नंबर का जो है पूरा बताया है। उसके बाद इसका फ्रंट कैमरा वगैरह आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद मैं चले जाता हूँ एडिशनल सेटिंग के अंदर और सबसे ऊपर मिलता है सिस्टम नेविगेशन। इसके अंदर दो तरह के नेविगेशन बार देखने को मिलते हैं, gesture navigation and system navigation. Gesture navigation को सीखने के लिए सिंपल सी स्टेप है, आप यहाँ से इसे लर्न कर सकते हो। उसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ इसके अंदर क्या होता है कि गलती से आप बैक करना चाहते हो तो आप दोनों तरफ से बैक कर सकते हो, यहाँ से भी और कुछ यहाँ से भी, दोनों तरफ से आप बैक जो है कर सकते हो। और अगर रिसेंट मेन्यू खोलना हो तो आपको होल्ड होम बटन को होल्ड करके रखना है, तो आपका जो है रिसेंट मेन्यू जो है शो होने लग जाएगा। तो ये है काफ़ी अच्छा यूज़ में आप यूज़ कर सकते हो इसे भी। उसके बाद आपको मैं language and religion, keyboard and input यहाँ पे देखने को मिलता है। गेस्चर एंड मोशन की बात कर लेते हैं, इसके अंदर आपको सारे जो गेस्चर फीचर्स है वो देखने को थ्री फिंगरप्रिंट स्क्रीनशॉट जो है आप यहाँ से क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ से एडिटिंग का भी ऑप्शन है, आप ये एडिटिंग का भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको स्क्रीन शॉट का भी ऑप्शन है, स्क्रीन शॉट के अंदर आप देख सकते हो। उसके बाद आपको मिल जाता है स्क्रीन रिकॉर्डिंग। स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर क्या होता है कि आप अच्छे हाई क्वालिटी की स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। उसके बाद मिलता है शेड्यूल पावर ऑन ऑफ, तो ये आप जब भी आपका पावर बटन नहीं वर्क करता तो आप शेड्यूल में पावर ऑन ऑफ कर सकते हो। ओके, ओटीजी कनेक्शन का ऑप्शन है, इसके अंदर आप पेन ड्राइव या कीबोर्ड माउस सारी चीज़ जो है रिलेटेड ओटीजी से होती है, तो वो आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद सिस्टम सर्विस की ऑप्शन है और प्रोसेसर मैनेजर का भी यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सो वन हंड्रेड का भी मोड है, पावर बटन का भी मोड है, तो या वॉइड सिस्टम की जगह पावर मेनू का ऑप्शन जो है यहाँ से ऑन कर देना है। ये इसके अंदर बहुत सारे फीचर्स है, तो मैं वो मैं अभी के लिए सिर्फ इतना ही बताना चाहूँगा। तो सो आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। मुझे लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। Thank you for watching.